हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Jaspreet Singh, associate consultant endocrinology, Fortis Ludhiana. आज 4 मार्च को हम world obesity day मना रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल Obesity की मात्रा बहुत ही बढ़ गई है और बहुत सारे परिवार और लोग Obesity की बीमारी से परेशान हैं। Obesity के बहुत सारे कारण हैं जिसमें हमारा bad lifestyle, sedentary lifestyle, fast food लेना और हमारा खाना का उल्टा सीधा चीज़ें लेना ज़िम्मेदार हैं। साथ ही में जो कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि बहुत सारे hormonal disorders जैसे कि हाइपोथायराइडिज्म, कुशिंग डिजीज़, पीसीओएस में Obesity की शिकायत हो सकती है। साथ ही में बहुत सारे जेनेटिक डिसऑर्डर में भी Obesity की शिकायत रहती है। तो जो भी लोग इस बीमारी से परेशान हैं वो नियमित रूप से अपने डॉक्टर को मिलें, अपनी Obesity के कारण को पूछें, क्योंकि इसका इलाज डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे कि अगर हम treatment पे आएँ तो ना केवल हमारा डाइटिंग, वेरियस डाइट फॉर्म, उसके साथ साथ जिन लोगों को hormonal disorders हैं उनको एक प्रॉपर हार्मोनल डिसऑर्डर के लिए treatment लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खाली डाइटिंग करने से उनको Obesity कम नहीं होगी। साथ ही में बहुत सारे लोग, बहुत सारे हम नेट पे आर्टिकल्स पढ़ के बहुत सारे diet forms लेने लगते हैं, फास्टिंग करने लगते हैं। उन सब से भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि बिना डॉक्टरी जांच के वो अप, कोई भी ऐसा डाइट फॉर्म ना लें, क्योंकि कभी-कभी हमें इन सब डाइट फॉर्म लेने से फ़ायदे की जगह उल्टा नुकसान भी हो सकता है। तो अगर मैं आज के विचारों को समराइज़ करूँगा तो मेन चीज़ ये है कि हमें Obesity का कारण देखना है कि क्या वो हार्मोनल डिसऑर्डर है, कोई जेनेटिक कॉज है या हमारा lifestyle है, उसी के हिसाब से उसका treatment भी चलेगा। अगर किसी को हार्मोनल डिसऑर्डर है तो कभी आपको 4 मंथ से लेके 1 साल तक आपको treatment लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। साथ ही में मैं ये कहूँगा कि अगर आपको इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट्स या क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट्स में अपने डाउट्स या क्लैरिफिकेशन पोस्ट कर सकते हैं। हम आपको प्रॉपर guidance देने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.